जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं techscrew. और आज के इस video में हम आपको बताने वाले हैं किस तरीके से आप अपने Android Phone को, किसी भी Android Phone को, चाहे उसमें IR Blaster हो या फिर नहीं हो, आप उसको as a remote control use कर सकते हैं अपने Android TV को कंट्रोल करने के लिए। Because अभी के समय में किसी भी ब्रांड का आप Android TV लेते हैं तो उसका जो remote control होता है वो आपके टीवी से ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्टेड होता है। जब ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्टेड है तो फिर आपके Android Phone में भी ब्लूटूथ है, आप उससे भी कंट्रोल कर सकते हैं अपने टीवी को। किस तरीके से कर सकते हैं? बिना किसी इंटरनेट कनेक्शन के रिक्वायरमेंट के। कोई इंटरनेट कनेक्शन का हम यूज़ नहीं करेंगे, सिंपली ब्लूटूथ के थ्रू अपने Android Phone को as a remote control use करेंगे अपने Android TV के साथ। अब ये चीज़ Android TV में डेफिनेटली वर्क करेगा, ये चीज़ हम कंफर्म कर रहे हैं। बट अगर अदर टीवी है, जैसे सैमसंग का टाइजन ओएस बेस्ड टीवी है, तो वहाँ पे ये वर्क करेगा कि नहीं करेगा, ये चीज़ को लेके हम श्योर नहीं है। तो वो चीज़ आप ट्राई कीजिए, अगर वर्क कर जाता है कमेंट सेक्शन में बताइए और यूज़र्स को हेल्प हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं हम पूरा प्रोसेस। और यहाँ पे आप मेरे टीवी पे देख सकते हैं कि हमारा टीवी जो है वो फिलहाल डिसकनेक्टेड है, मतलब किसी भी प्रकार का कोई इंटरनेट कनेक्शन से ये कनेक्टेड नहीं है और ब्लूटूथ ऑन ऑफ करने का कोई ऑप्शन नहीं रहता है। बाकी हम आपको दिखा देते हैं कि ब्लूटूथ का सेटिंग कहाँ रहता है। तो जैसे सेटिंग में हम जाएंगे और नीचे remote एंड एक्सेसरीज है ना, यहाँ पे अगर हम जाते हैं तो ये है ब्लूटूथ का जो भी कनेक्टेड डिवाइस है वो यहाँ पे शो करता है और ब्लूटूथ को आप ऑन ऑफ नहीं कर सकते हैं, ये चीज़ यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है। तो ठीक है, हम यहाँ पे टीवी को इस कंडीशन में रहने देते हैं और अब हम आपको लेके चलते हैं Android Phone पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मेरा Samsung M51 है और इसमें कोई IR Blaster जो है वो देखने के लिए तो आपको नहीं मिलता है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे हम क्या करते हैं कि सबसे पहले जो है ना आपको ये Android TV remote control app जो है वो डाउनलोड कर लेना है। Google का डेवलप्ड ऐप है तो आपको सेफ्टी सिक्योरिटी से लेके कोई इशू नहीं होगा। हम इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर लिए हैं, इंस्टॉल कर लिए हैं। और सबसे पहले हम क्या करते हैं कि यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन जो है वो ऑफ करते हैं। सिर्फ ब्लूटूथ कनेक्शन आप देख सकते हैं, ब्लूटूथ जो है हमारा इनेबल्ड है। इसके अलावा ना ही मेरा फ़ोन वाईफाई से कनेक्टेड है और ना ही इसमें इंटरनेट कनेक्शन ऑन है। इवन मेरा जो टीवी है वो भी डिसकनेक्टेड है, कोई भी प्रकार के इंटरनेट से वो कनेक्टेड नहीं है। अब हम इस ऐप को ओपन करते हैं। फर्स्ट टाइम ओपन करने पे आपको कुछ इस टाइप का पेज देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आपको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे टैप करना है। कुछ परमिशन देना होगा आपको, जैसे कि वॉइस असिस्टेंट को यूज़ करने के लिए आपको जो अपने माइक्रोफोन का परमिशन देना होगा और लोकेशन का परमिशन देना होगा। कंटिन्यू पे टैप करेंगे और यहाँ पे वाइल यूजिंग ऐप करेंगे और देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे मेरा टीवी जो है वो शो करने लगा। आपका अगर नहीं शो कर रहा है तो आप यहाँ पे रिफ्रेश पे भी टैप कर सकते हैं। यहाँ पे searching for Android TV via Bluetooth करेगा और यहाँ पे आपको शो करने लगेगा। अगर आपका टीवी और आपका Android phone same internet से कनेक्टेड रहेगा तो ये इंटरनेट के थ्रू भी कनेक्ट हो जाएगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन पे भी ऑफ है, मेरे टीवी पे भी ऑफ है, तो यहाँ पे जो है मेरा टीवी शो कर रहा है। अब इसके ऊपर हम जैसे ही कनेक्ट टैप करते हैं ना, तो टैप करने के बाद आपको एक पेयरिंग रिक्वेस्ट जो है वहाँ आपके टीवी पे दिख जाएगा। ठीक है, तो अभी यहाँ पे आपको remote का यूज़ करना पड़ेगा।
तो यहाँ पे पेयरिंग रिक्वेस्ट आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, और यहाँ पे आपके Android Phone पे भी आपको जो है ना वही सेम नंबर दिख रहा होगा जो आपको वहाँ पे आपके टीवी पे दिख रहा है। सिंपली आपको पेयर पे जो है ये ओके कर देना है और उसके बाद जो ये हमारा Android Phone है इसमें भी यहाँ पे हमको ओके कर देना है। और इसके बाद ये ऐसा सा एक remote control जो है आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब इसके थ्रू आप नेविगेट कर सकते हैं अपने Android TV पे, देख सकते हैं आप कि इस तरीके से हम कुछ जो है नेविगेट नेविगेट कर सक रहे हैं। और यहाँ पे अभी भी आप देख सकते हैं कि मेरा टीवी जो है वो डिस्कनेक्टेड है, कोई कनेक्शन नहीं है, इंटरनेट कनेक्शन नहीं है यहाँ पे, और सिंपली ये ब्लूटूथ के थ्रू जो है कनेक्ट हो गया है। अब इस तरीके से आप अपने टीवी पे कहीं पे भी नेविगेट करके जा सकते हैं। कुछ सर्च करना है तो किसी भी टीवी में या किसी भी remote में क्वर्टी कीबोर्ड नहीं मिलता है, टाइपिंग करना बहुत ही प्रॉब्लम हो जाता है अगर आपको कुछ सर्च करना हुआ तो। फिर यहाँ पे आप जो है ना ऊपर में अगर आपको यहाँ पे जैसे कुछ भी सर्च करना है या फिर यूट्यूब पे भी कुछ भी सर्च करना तो वो चीज़ भी आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम सर्च पे गए, टैप किए और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे Android Phone पे ऑटोमेटिकली जो है ना कीबोर्ड आ गया। अब यहाँ पे टाइपिंग करना काफ़ी ज़्यादा सिंपल है और इसी तरीके से आप यूट्यूब ऐप में भी सर्च कर सकते हैं। इवन यहाँ पे आपको टच पैड भी मिल जाता है। जैसे यहाँ पे अगर आप थ्री लाइन्स पे टैप करते हैं तो यहाँ पे डी पैड है, डी पैड ये है डायरेक्शनल पैड। इसके अलावा ये वाला जो बटन है ना, ये वाला बटन ये होम बटन है। जैसे इसको अगर हम टैप करते हैं तो ये होम स्क्रीन आ गया मेरे Android TV का। इसको आप as a back button use कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम थ्री लाइन्स पे टैप करते हैं तो डी पैड है, हम आपको दिखा चुके हैं, टच पैड भी आपको मिलता है और ये टच पैड आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसके थ्रू भी आप नेविगेट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें भी हम नेविगेट कर पा रहे हैं, ठीक है। तो आप इसके थ्रू भी नेविगेट कर सकते हैं। इसके अलावा वॉइस असिस्टेंट को भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल तो हमारा Android TV जो है वो इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है, तो अगर हम सर्च पे करते हैं यहाँ पे जैसे वॉइस असिस्टेंट का बटन है, इसके ऊपर आप टैप करके आप अपने को पहले जो है ना आपको रिकॉर्ड ऑडियो का परमिशन देना होगा माइक्रोफोन का while using the app,
I can't reach the internet right now. Check your modem or router connection and try again.
ठीक है। तो आप देख लिए कि इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, इसीलिए इतना ज़्यादा सुना दिया हमको। तो इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हैं। अब ये हमारा Realme 6 Pro है, ठीक है। अब Realme 6 Pro का अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे Realme 6 Pro में कोई सिम कार्ड नहीं लगा हुआ है, सिर्फ ब्लूटूथ ऑन है और इसमें सिम कार्ड नहीं लगा हुआ है। तो यहाँ पे भी हम ये Android TV जो ऐप है, Android TV remote control, ये डाउनलोड करके रखे हैं। तो इसको हम एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे टैप किए, फिर कंटिन्यू पे टैप किए, फिर यहाँ पे परमिशन दे दिए और वहाँ पे भी टीवी जो है वो शो करने लगा, टैप कर दिए। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हम इससे भी जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं और इस पर भी अगर हम वॉइस असिस्टेंट चाहें तो वो सब भी एक्सेस कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको सेम टच पैड और डी पैड का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको कीबोर्ड को यूज़ करना है तो यहाँ पे कीबोर्ड है, कीबोर्ड आप टैप करके कहीं पे भी अगर टाइप करते हैं और इसको सर्च करते हैं ना तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे जो ऐप सेलेक्टेड रहेगा वहाँ सर्च हो जाएगा। तो अभी फ़िलहाल हम होम स्क्रीन पे आते हैं। जैसे कि जैसे हम यहाँ पे यूट्यूब पे आए, यूट्यूब में है ना, यूट्यूब में जाने के बाद अगर हम कीपैड ओपन करते हैं और कीपैड पे हम कुछ भी टाइप करके यहाँ पे सर्च करते हैं तो डायरेक्टली यूट्यूब पे सर्च करेगा, बट इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है इसलिए यूट्यूब ओपन नहीं हो रहा है। और यहाँ पे भी ये वाला जो बटन है ये होम बटन है, तो आप इसको as a home button use कर सकते हैं। यहाँ पे कोई आपको नंबर पैड तो नहीं मिलता है कि नंबर के थ्रू आप चैनल जो है वो चेंज कर सकते हैं, बट इस टाइप का आपको एक बेसिक सा remote मिल जाता है। और आपको जनरली जो मैक्सिमम टीवी है ना, अब यहाँ पे हम nokia टीवी का बात नहीं करेंगे बिकॉज ये जो मेरा nokia का टीवी है इसका जो remote है ये कुछ ज़्यादा ही बटन्स के साथ आता है। बट अगर आपके पास रियलमी का, मी का, रेडमी का, वन प्लस का टीवी है, Android TV है, तो आपको पता होगा कि remote में कितना कम बटन आपको देखने के लिए मिलता है। तो कुछ उसी टाइप का आपको remote control यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाता है बेसिक सा। इसके अलावा यहाँ पे ये मेरा Redmi Note 10 Pro Max है, ठीक है, इस सेम डिवाइस से भी हम कनेक्ट कर सकते हैं। बट अगर आपके पास Redmi का, Mi का, Poco का फ़ोन है तो उसमें क्या होता है कि यहाँ पे IR blaster रहता है और आप IR blaster के थ्रू जो है वो कनेक्ट कर सकते हैं और उस कंडीशन में आपको मी remote app का यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम जो है मी remote app जो है वो रखे हैं बट हम यूज़ नहीं करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मी remote के थ्रू किस तरीके से सेटअप करना है nokia टीवी या Android TV के साथ, तो वो चीज़ आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो में कवर कर देंगे। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से आप अपने किसी भी Android phone को as a remote control use कर सकते हैं अपने Android TV के साथ, किसी इंटरनेट कनेक्शन के बिना ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट हो जाता है। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। इसके अलावा एक और काम है जो आप कर सकते हैं और बिल्कुल फ्री है, वो है इस वीडियो को शेयर करना, तो वो भी आप कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो, इस Android TV remote control app के थ्रू कनेक्ट करने में कोई प्रॉब्लम आ रहा हो, वो चीज़ आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कोई और इशू हो जिसके ऊपर आप चाहते हैं कि हम वीडियो कवर करें तो आप डेफिनेटली वो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल एक लिमिट में कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद।